नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। और आज के इस वीडियो में हम कक्षा 12 का टॉपिक लेकर चल रहे हैं, नाभिकीय विखंडन, nuclear fission. नाभिकीय विखंडन क्या है? नाभिकीय विखंडन नाभिकीय अभिक्रियाओं का एक प्रकार ही है। इसमें एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है, तो उस अभिक्रिया को हम नाभिकीय विखंडन कहते हैं। तो ऐसी नाभिकीय अभिक्रिया जिसमें एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में टूट जाता हो, नाभिकीय Vikhandan abhikriya कहलाती है। देखिए दोस्तों, हम यहां पर आप लोगों को एक एग्जांपल से समझाएंगे। हम यूरेनियम का एक परमाणु लेंगे और उसके ऊपर एक न्यूट्रॉन का अटैक करवाएंगे। न्यूट्रॉन जब यूरेनियम के परमाणु पर अटैक करता है तो उस यूरेनियम परमाणु को दो टुकड़ों में तोड़ देता है। देखिए कैसे तोड़ता है, हम एक एग्जाम्पल के जरिए आप लोगों को समझाते हैं कि जैसे हमारे पास में है यूरेनियम 235, परमाणु क्रमांक बानवे, द्रव्यमान संख्या है 235, और इसके ऊपर हम न्यूट्रॉन का अटैक करवाते हैं। ये हमने आक्रमणकारी कण लिया है न्यूट्रॉन, और जब इसके ऊपर इसका आक्रमण होता है तो ये यूरेनियम 236 में कन्वर्ट हो जाता है। यूरेनियम 236 में कन्वर्ट हो जाता है, यूरेनियम 236 में ये बदल जाता है दोस्तों। अब यूरेनियम 236 है, ये एक अस्थायी नाभिक होता है, ये एक, एक अस्थायी नाभिक होता है। तो अस्थायी नाभिक है, ये अपने आप ही दो हल्के नाभिकों में टूट जाते हैं या इसके दो टुकड़े हो जाते हैं। देखिए कैसे होंगे टुकड़े, जैसे एक जो टुकड़ा है उसमें बेरियम और दूसरा जो उसका टुकड़ा है वो है क्रिप्टॉन। ये कोई फिक्स नहीं है कि बेरियम और क्रिप्टॉन में ही टूटे, ये कोई पर्टिकुलर नहीं है, फिक्स नहीं है, बट इस तरीके से हम कुछ एग्जांपल्स आप लोगों को और बता देंगे कि किस तरीके से टूट सकते हैं। बेरियम का परमाणु क्रमांक होता है 56 और जब इसकी द्रव्यमान संख्या 144, द्रव्यमान संख्या 144, इसका परमाणु क्रमांक 36, द्रव्यमान संख्या 90, तो यहां से आप देखेंगे कि जो परमाणु क्रमांक है वो तो 92 के इक्वल हो गया, द्रव्यमान संख्या 234 के इक्वल हो गई। तो यहां पर दो न्यूट्रॉनों का भी उत्सर्जन होता है, साथ में ऊर्जा का भी उत्सर्जन होता है। तो ऐसी नाभिकीय अभिक्रिया है उसको हम नाभिकीय विखंडन कहेंगे। एक भारी नाभिक होता है और वो दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है, तो इस अभिक्रिया को दोस्तों हम कहेंगे नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया। यहां से मैं, मैं यहां पर पुट कर देता हूं, ये मूल नाभिक है हमारे पास में, मूल नाभिक है और ये भारी नाभिक है, मूल नाभिक है और कैसे हैं, भारी। और ये हमें मिला है बाद में एक अस्थायी नाभिक, अस्थायी नाभिक हमें प्राप्त होता है। और अस्थायी नाभिक से जो हमें लास्ट में जो प्राप्त होते हैं उनको हम कहते हैं उत्पाद या उत्पाद। ये हमें मिल रहे हैं उत्पाद। और ये जो उत्पाद होते हैं वो हल्के नाभिक होते हैं, जो मूल नाभिक होते हैं उनसे हल्के नाभिक होते हैं दोस्तों। इस न्यूट्रॉन को हम कहते हैं आक्रमणकारी कण, आक्रमणकारी कण इसको कहा जाता है दोस्तों। अब यहां पर हम आप लोगों को थोड़ा सा और समझा दें कि ये जो नाभिकीय अभिक्रिया है या नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया है वो ऐसी की ऐसी ही हो, एज it is ऐसा कि ऐसा ही होगी, कोई जरूरी नहीं है। यहां पर बेरियम, बेरियम 144 है, ये 144 का होना जरूरी नहीं है, ये ऐसे भी हो सकता है, या इस तरीके से भी हम दिखा सकते हैं कि बेरियम जैसे 144 ही बने, साथ में यहां पर क्रिप्टॉन 89 का निर्माण हो, तब यहां पर 3 न्यूट्रॉनों का उत्सर्जन होगा और कुछ ऊर्जा का भी उत्सर्जन होता है। यहां पर जो नाभिकीय अभिक्रिया है वो इस प्रकार से भी हो सकती है कि देखिए इससे ये अभिक्रिया भी हो सकती है, इससे ये अभिक्रिया भी हो सकती है। इससे अब देखो अगली जो अभिक्रिया है वो मैं बता रहा हूं, जीनॉन परमाणु क्रमांक 54, द्रव्यमान संख्या हम यहां पर ले लें 140, द्रव्यमान संख्या हमने यहां पर कितनी दिखाई है आप लोगों को 40, और यहां पर स्ट्रोंशियम बाहर निकलता है और स्ट्रोंशियम जब बाहर निकलेगा, स्ट्रोंशियम को हम वाई सॉरी एस आर से द्रव्यमान संख्या उसकी हो जाएगी 38, 38। तो यहां पर देखिए दोस्तों क्या नहीं है, परमाणु क्रमांक कितना हो जाएगा 94, परमाणु क्रमांक 94, और यहां पर हमारे पास में निकलेंगे दो न्यूट्रॉन, 140, 134 और दो न्यूट्रॉन निकल जाएंगे, साथ में कुछ ऊर्जा का भी उत्सर्जन होता है और ऊर्जा का मान है वो लगभग 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के समथिंग होता है। तो नाभिकीय अभिक्रिया विखंडन अभिक्रिया में जब एक यूरेनियम का परमाणु टूटता है तो लगभग 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का उत्सर्जन होता है दोस्तों। यहां पर देखेंगे कि ये यूरेनियम 235 से ये बन सकता है, ये भी बन सकता है, ये भी बन सकता है। यदि हम और एक अन्य अभि एक अन्य अभिक्रिया से आप लोगों को इसको समझाते हैं कि यहां पर एंटीमनी भी बन सकता, परमाणु क्रमांक 51, द्रव्यमान संख्या 133, साथ में यहां पर नायोबियम का उत्सर्जन हो सकता है 41। तो देखिए द्रव्यमान संख्या का भी जो द्रव्यमान संख्या भी यहां पर संरक्षित रहेगी, जितनी हमारे पास में अभिकारकों की द्रव्यमान संख्या है उतनी ही उत्पादों की द्रव्यमान संख्या रहेगी, परमाणु क्रमांक भी संरक्षित रहेगा, अर्थात जितनी अभिकारकों की परमाणु क्रमांक है उतना ही, तो यहां पर बानवे है तो इक्यावन प्लस इकतालीस बानवे हो गया। यहां पर दो न्यूट्रॉन जब बाहर निकलते हैं तो यहां से देखिए 133 और दो हो जाएगा 135 और इसका हो जाएगा 101। यहां पर देख लीजिए, इसको समझ लीजिए, तो यही आएगा प्लस में क्यों ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। तो ये हमने नाभिकीय विखंडन के कुछ एग्जाम्पल्स आप लोगों को बताए। नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया की मैं डेफिनेशन यहां पर अब पुट कर देता हूं कि ऐसी नाभिकीय अभिक्रिया, ऐसी नाभिकीय अभिक्रिया, ऐसी नाभिकीय अभिक्रिया जिसमें जिसमें एक भारी नाभिक, एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में, दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है, दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है, कोमा नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया कहलाती है। नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया कहलाती है। इस रिएक्शन को हम न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन कहेंगे। और ये हमने कुछ एग्जाम्पल्स दिखाए हैं कि यूरेनियम 235 किस प्रकार से दो हल्के नाभिकों में टूटता है। तो दोस्तों यहां पर हमने देखा कि ये जो हल्के नाभिक की जो टूटने का तरीका है वो इस तरीके से होगा कि द्रव्यमान संख्या लगभग 90 के नजदीक है इनकी, ये 90 है, ये 89 है, ये 94 है, ये 101 है और इनकी 140 के समथिंग इनकी द्रव्यमान संख्या होती है। तो जो नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया होती है तो उनसे जो उत्पाद बनते हैं उनके लिए मैं जो उत्पादों की जो लब्धि है वो किस तरीके से होती है, दो उत्पाद बनेंगे और उत्पादों की लब्धि के लिए मैं एक ग्राफ आपको बता रहा हूं, समझा रहा हूं कि यहां से ये हमारे पास में इस टाइप का ग्राफ प्राप्त होगा। ये है उत्पादों की द्रव्यमान संख्या, उत्पादों की द्रव्यमान संख्या जो उत्पाद हमें प्राप्त होते हैं, उत्पाद की द्रव्यमान संख्या, ये जो द्रव्यमान संख्या है वो समथिंग रहेगी 90 के, और ये जो द्रव्यमान संख्या है वो समथिंग रहेगी हमारे पास में 140 के समथिंग। इसका मतलब है कि 190 और 140 के समथिंग द्रव्यमान संख्या वाले उत्पाद लब्धि, उत्पादों की लब्धि कितने प्राप्त होते हैं प्रतिशत में। हम यहां पर आप इसको दिखा सकते हैं कि 90 वाले ज्यादा होते हैं, 140 वाले उसके साथ में होते हैं। तो इनके बीच में जब 120 के समथिंग द्रव्यमान संख्या वाले नाभिक में ये नहीं टूटता, और हम ये भी जो दो हल्के नाभिकों में टूटते हैं ये बताते हैं, लेकिन उनका द्रव्यमान बिल्कुल समान हो ये जरूरी नहीं है, द्रव्यमान समान नहीं होता। एक का तो लगभग 90 के समथिंग होगा, दूसरे का 140 के समथिंग द्रव्यमान होगा। और यदि हम बात करें कि यूरेनियम नाभिक की, तो यूरेनियम का जो नाभिक है उससे से जब दो हल्के नाभिक बनते हैं तो यहां पर कुछ ऊर्जा का भी उत्सर्जन होता है और 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा का उत्सर्जन यहां पर होता है। दोस्तों हम आपको एक एग्जाम्पल के जरिए समझाएंगे कि लगभग कितनी ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। यहां पर दोस्तों नाभिकीय विखंडन पर आधारित ये हमारे पास में एक एग्जाम्पल है कि यूरेनियम 233 पर 235 पर जब हम न्यूट्रॉन का अटैक करवाते हैं तो यूरेनियम 236 में कन्वर्ट हो जाता है और ये बेरियम और क्रिप्टॉन में टूट जाता है। बेरियम 141, क्रिप्टॉन 92 में टूट जाता है। साथ में तीन न्यूट्रॉनों का भी यहां पर उत्सर्जन होता है। दोस्तों यहां पर आप देखेंगे कि इस अभिक्रिया के अंदर कुछ ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। हम यहां पर इस एग्जाम्पल के जरिए आप लोगों को बताएंगे कि इस ऊर्जा की वैल्यू कितनी होती है। हमें यूरेनियम 235 का द्रव्यमान दे रखा है, बेरियम 141 का द्रव्यमान दे रखा है, क्रिप्टॉन 92 का दे रखा है, न्यूट्रॉन का दे रखा है। तो इस अभिक्रिया में कितनी ऊर्जा का उत्सर्जन होता है? देखिए दोस्तों यहां पर जो उत्पाद बनते हैं इनका द्रव्यमान कम होता है, अभिकारकों का द्रव्यमान है वो अधिक होता है। और द्रव्यमान में जो आई कमी है, वही जो कमी है वह ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध के अनुसार ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। यहां पर हम द्रव्यमान क्षति पहले फाइंड आउट करेंगे कि द्रव्यमान क्षति कितनी है। इस एग्जाम्पल में सबसे पहले हम देखते हैं द्रव्यमान क्षति। द्रव्यमान क्षति, द्रव्यमान क्षति को हम डेल्टा एम से पुट करते हैं, तो डेल्टा एम किसके बराबर होगा? देखिए दोस्तों सबसे पहले तो हम देखेंगे अभिकारकों का द्रव्यमान। तो अभिकारक हमारे पास में है यूरेनियम 235 और यूरेनियम 235, यूरेनियम 235 का द्रव्यमान है हमें 235.0439 दे रखा है। प्लस में हमारे पास में एक अभिकारक और है one point zero zero eight six six neutron है, उसका द्रव्यमान इतना है। अब उत्पादों का द्रव्यमान, उत्पाद हमारे पास में एक तो बेरियम है, बेरियम का द्रव्यमान हमारे पास में है एक सौ चालीस पॉइंट नौ एक तीन नौ प्लस क्रिप्टॉन, क्रिप्टॉन का द्रव्यमान है इक्यानवे पॉइंट आठ नौ सात, साथ में यहां पर तीन न्यूट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं तो तीन गुणा में न्यूट्रॉन का द्रव्यमान है एक पॉइंट जीरो जीरो आठ छह छह, ये हमारे पास में द्रव्यमान क्षति आ जाएगी। इधर ध्यान देंगे आप लोग सभी, डेल्टा एम इक्वल टू, इसमें जब इसको ऐड करेंगे तो देखिए कितना मिलेगा, पॉइंट के बाद में हमारे पास में छह, पंद्रह, हासिल की एक हो गई तो नौ, नौ और तीन बारह, एक हासिल की हो गई तो यहां से पांच, जीरो और ये हमारे पास में आ गया दो सौ छत्तीस, इतना इनका योग हो गया। फिर माइनस में, माइनस में आप देखेंगे इसको हम किस प्रकार से लिख सकते हैं, एक बार एक साथ कैलकुलेट करेंगे। एक सौ चालीस पॉइंट नौ एक तीन नौ जीरो लगा देता हूं, प्लस में यहां से आप देखेंगे इक्यानवे पॉइंट आठ नौ सात दो जीरो लगा देता हूं। इसकी यहां से कैलकुलेशन देखिए, इनका यहां से मल्टीप्लाई देखिए, तीन से इसको गुणा करेंगे तो अट्ठारह, उन्नीस, चौबीस और एक पच्चीस, जीरो और ये तीन आ गया। ये हमारे पास में अब इनका एडिशन करना है यहां से, तो डेल्टा एम बराबर कितना निकल कर आ रहा है दो सौ छत्तीस पॉइंट जीरो पांच दो सौ दो पांच छह माइनस, अब इनका एडिशन मैं यहां पर कर देता हूं तो आठ आ जाएगा हमारे पास में, फिर दूसरा नंबर नौ और नौ हमारे पास में अट्ठारह, एक हासिल का हो गया तो छह और सात तेरह, तेरह और तीन हमारे पास में सोलह हो गया, एक हासिल का हो गया, तीन, तीन और नौ बारह, बारह और एक तेरह, एक हासिल का हो गया तो एक नौ, नौ और नौ अट्ठारह हो गया, एक हासिल का हो गया दोस्तों। तो यहां से ये चार, चार और एक पांच, पांच हमारे पास में आ गया है, फिर नौ और चौदह, नौ और चौदह हमारे पास में यहां से आएंगे, नौ और चौदह तेईस, तो ये हमें मिला है दोस्तों। तो अब इसको भी हम घटा लेंगे तो हमारे पास में डेल्टा एम आ जाएगा। तो यहां से आप देखेंगे सोलह में से आठ निकालेंगे तो आठ आ गया, फिर पंद्रह में से आठ निकालेंगे तो सात आ गया, फिर यहां से बारह में से छह निकालेंगे, ग्यारह में से छह निकालेंगे तो पांच आ गया। फिर यहां से आप देखेंगे चौदह में से चार रह गया, चौदह में से हमारे को निकालना है ती, चार है तो चार में से तीन निकालेंगे, एक आ जाएगा हमारे पास में। फिर यहां से भी एक हासिल का लेना पड़ेगा तो हमारे पास में देखिए क्या आ जाएगा, एक हासिल का लेंगे दस, दस में से दो निकालेंगे तो दस में से आठ निकालेंगे तो दो बच गया, फिर पॉइंट जीरो। ये हमारे पास में ए एम यू के अंदर द्रव्यमान आ गया है दोस्तों point two one five seven eight. यदि इसकी कैलकुलेशन गलत है तो आप एक बार जरूर करके देख लेना, थोड़ा ऊपर नीचे हो भी सकता है कैलकुलेशन में। Q बराबर Q बराबर delta M into C square. यहां पर आप देखेंगे कि जो डेल्टा M है वो है zero point two one five seven eight और ये है ए एम you into में सी स्क्वायर और एक ए एम यू, देखिए दोस्तों एक A M U into C square होता है नौ सौ इकतीस पॉइंट पांच मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के तुल्य। अर्थात जो एक ए एम यू द्रव्यमान यदि आप लेते हैं तो उसके तुल्य ऊर्जा इतनी होती है। जब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास में जीरो पॉइंट दो एक पांच सात आठ गुणा में नौ सौ इकतीस पॉइंट पांच ये मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में हमारे पास में ऊर्जा आएगी। और यहां से जब इसकी कैलकुलेशन करेंगे दोस्तों तो इसका मान लगभग 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट प्राप्त होता है, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा प्राप्त होती है। तो इसका अर्थ ये हुआ है कि जब यूरेनियम का नाभिकीय विखंडन होता है, एक परमाणु से हमें 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा मिलती है। इसका मतलब ये हुआ कि जब नाभिकीय अभिक्रियाएं होती है, नाभिकीय विखंडन अभिक्रियाएं होती है, उनसे बहुत ही ज्यादा मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। देखिए दोस्तों, जो परमाणु बम है वो नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया पर आधारित होता है। उसमें बार-बार वह परमाणुओं का विखंडन होता है और अत्यधिक मात्रा में, बहुत ही ज्यादा मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है दोस्तों। तो यहां पर हमने समझा इस वीडियो में कि नाभिकीय विखंडन क्या होता है, नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया से कितनी ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।